वेलकम स्टूडेंट, मैं आपको होस्ट विकास आपके अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूँ। तो स्टूडेंट, आज आपकी क्लास नंबर थर्ड हम करने जा रहे हैं, जो कि A LEVEL की है आपकी, जो कि हम कंटिन्यू आपको क्लास दे रहे हैं। उसकी देखिए हमने प्लेलिस्ट यहाँ पे ऐड कर दी है, तो हमारे दो क्लास हो चुकी हैं। आज हमारी तीसरी क्लास होगी A6-R5 की, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और थोड़ा डिफिकल्ट भी है, क्योंकि मैंने आपको बताया जो इसकी थ्योरी तो ईजी है, लेकिन कुछ इसमें कैलकुलेशंस होते हैं बेसिक से इस तरह के, जो कि मशीनी लैंग्वेज के रूप में होते हैं, वही हमको इसमें सीखने हैं। अगर वो आप करना सीख गए कैलकुलेशन, तो आपका ये अर्थमेटिक का जो पार्ट है बहुत ही ईजिली आपको क्वेश्चन इसमें से मिलते हैं, तो वो आप उनको कर सकते हैं। तो टॉपिक हमारे पास कौन सा है, और जिनको भी क्लास ज्वाइन करनी है ए सिक्स की सितंबर एग्जाम के लिए, मैं कोशिश करूंगा ए एट की क्लास भी आपको दूं अल्टरनेट के रूप में, यानी कि एक टाइम में आपको ए सिक्स और ए एट की क्लास दोनों ही क्लास को मैं कोशिश करूंगा। फिलहाल अभी जून में आपको मैं कंप्लीट कर दूंगा ए सिक्स के लगभग काफ़ी ज़्यादा टॉपिक आपको कवर कर दूंगा। तो जिनको भी परचेस करना है वो मुझको व्हाट्सएप पे MESSAGE करें, नंबर मेरा इसी में दिया हुआ है, हर वीडियो का टाइटल में आपको मिल जाएगा। आप वहाँ से pdf notes और वीडियो क्लास परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पार्ट नंबर तीन, और चैप्टर आज हमारा होगा इसमें आगे हम बात करेंगे। कल हमने आपको इंट्रोडक्शन बता दिया, लॉजिक गेट, बूलियन अलजेब्रा बता दिया। आज का जो हमारा तीसरा टॉपिक है वो होगा डेटा रिप्रेजेंटेशन और NUMBER SYSTEM और fix and floating point number के बारे में हम आज बात करेंगे, ठीक है। तो आज हमारा टॉपिक जो चलेगा वो चलेगा डेटा को रिप्रेजेंट किस प्रकार से किया जाता है और NUMBER SYSTEM जो होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे काम करते हैं, पूरा हम आपको विद एग्जाम्पल के तौर पे समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और ज़रूर शेयर कर दें, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग देखेंगे उतने ज़्यादा लोगों को हेल्प होगी और अपना पेपर वो है क्रॉस कर पाएँ। तो प्लीज़ ज़रूर शेयर कर दें, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको कंटिन्यू वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। मैं देखा हूँ अपने पोर्टल में काफ़ी कम लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो चलिए देखते हैं, इसकी pdf में भी मैंने डाल दिया है NUMBER SYSTEM का जो चैप्टर है, हमारे जो आप pdf परचेस करेंगे तो NUMBER SYSTEM का चैप्टर विद एग्जांपल के साथ सब कुछ इसमें इंग्लिश में अवेलेबल है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। मैं हिंदी में समझा दूंगा, आप उसको सिर्फ वहाँ से इंग्लिश में थ्योरी उसकी रटनी है और उसका एग्जाम्पल जो मैं बताऊंगा वो आपको एग्जाम्पल लिख देना। तो इंग्लिश में भी आप लिख सकते हैं, जैसे NUMBER SYSTEM आपका क्या है, the number system that we use in our day by day life में हम लोग यूज करते हैं। In the decimal number system is the base of ten. तो सिंपल सी लैंग्वेज लिखनी है, मैं आपको लिखवा दूंगा, आपको दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए देखते हैं, आप समझते हैं हिंदी में, तो NUMBER SYSTEM के बारे में देखते हैं, ठीक है। बहुत ईजी चैप्टर है, बहुत मजा आएगा आपको पढ़ने में, बहुत ईजी से मैं आपको समझाऊंगा।
तो NUMBER SYSTEM का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं? सूचना को प्रदर्शित करने के लिए करते हैं। जब भी हम कोई लेटर या वर्ड कंप्यूटर में लिखते हैं तो उसे नंबर में बदल देता है। यानी कि मान लीजिए आपने ए टाइप किया तो इसके ए के पीछे के जो NUMBER SYSTEM होगा वो आपका जीरो और वन के रूप में वो सेव होगा। यानी कि जो आपका कंप्यूटर के जो मेमोरी स्टोर होती है वो किसमें होती है? डिजिट दो डिजिट पे काम करता है, जीरो और वन पे। आप बी टाइप करेंगे, इसको बोलते हैं अस्काई कोड बोलते हैं, तो आपका बी तो आपको सामने दिखाई देगा, लेकिन आपके कंप्यूटर के जो मेमोरी होगी उसमें वो जाके जीरो वन या इस कोड के रूप में वो स्टोर होगा। तो ये आपको दिखाई देगा। इसके लिए अस्काई कोड का यूज़ करना पड़ता है। अस्काई कोड जब आप चार्ट देखेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि हाँ आपने ए टाइप किया तो ए का जो बाइनरी डिजिट है वो कितना है, वो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो इसके पीछे आप वर्ड है या लेटर है वो उसके अनुसार वो बाइनरी डिजिट को NUMBER SYSTEM में बदल देता है। ठीक है, तो डिजिटल कंप्यूटर सभी प्रकार का डेटा तथा सूचना बाइनरी संख्या में प्रदर्शित करता है, जैसे कि ऑडियो, वीडियो, ग्राफिक आदि सभी को वो बाइनरी डिजिट में कन्वर्ट करता है आपका पीसी। आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे बाइनरी सिस्टम कितने प्रकार के होते हैं, तो there are four types of binary system. हम लोग चार प्रकार के बाइनरी सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला है डेसिमल, दूसरा है बाइनरी नंबर, तीसरा है ऑक्टल NUMBER SYSTEM और चौथा है हेक्सा डेसिमल सिस्टम। तो इन सभी का अलग-अलग फंक्शन है, अलग-अलग इनके करने का तरीका है सॉल्यूशन का, और इसमें सभी की अलग-अलग जो होती हैं वो बेस होती हैं। इस प्रकार से बेस होती है इनकी, तो अलग-अलग बेस होती हैं, उसके अनुसार ही हम इसमें काम करते हैं और इसके अंदर कोई भी डिजिट हो सकती है। तो किस प्रकार से वो रिप्रेजेंट करते हैं वो सब चीज़ें आपको बताएँगे। तो पहला टॉपिक है, हेडिंग डालें, डेसिमल NUMBER SYSTEM क्या होता है और कैसे ये काम करता है, इसका एग्जाम्पल समझते हैं। तो डेसिमल NUMBER SYSTEM का प्रयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं, जैसा कि मैंने इंग्लिश में ही बताया था, जिसमें किसी भी संख्या को प्रदर्शित करने के लिए zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight तथा नाइन अंकों का प्रयोग किया जाता है। यानी कि कोई भी डेसिमल नंबर होगा हमारा वो किसे रिप्रेजेंट करेगा, जीरो से नौ के बीच में। ठीक है, और इस NUMBER SYSTEM का आधार जो होता है, बेस होता है डेसिमल का, वो कितना होता है, दस। यानी कि मान लीजिए यहाँ पर हम लिखेंगे फिफ्टीन, तो इसका बेस जो बनेगा वो दस होगा। ठीक है, जो कि रेडिक्स किसी NUMBER SYSTEM में प्रयोग किए जाने वाले अंकों की संख्या होती है। तो उसका बेस जो होगा डेसिमल का वो कितना होगा, बेस टेन होगा। बेस और रेडिक्स आप बोल सकते हैं, दोनों यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। तो डेसिमल NUMBER SYSTEM में किसी लिखी गई प्रत्येक संख्या के प्रत्येक अंक का अपना स्थानीय यानी कि मान होता है और इसे गुणांक यानी कि मल्टीपल फैक्टर भी कहते हैं। अब गुणांक जो है वो हजार में हो सकता है, सैकड़ा में, दहाई और इकाई इत्यादि में हो सकता है। उदाहरण के लिए देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया, बहुत ही सिंपल सा। तो चलिए समझते हैं एग्जाम्पल को। तो मान लीजिए वैल्यू दी गई है six two six two point six seven. अब इसको आपको प्रदर्शित किसमें करना है, बेस टेन लगी तो यानी कितना आपका ये डेसिमल है, इसको आपको कन्वर्ट करना है तो देखिए किस प्रकार से होगा, किस प्रकार से लिखा जाता है। तो अगर देखिए पॉइंट भी है तब भी कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद की वैल्यू भी आप ऐड करेंगे, उसके पहले की वैल्यू आप ऐड करेंगे। तो सिक्स इंटू बेस यहाँ से स्टार्ट करेंगे, सिक्स की पावर, इसके पहले पॉइंट के पहले की वैल्यू लेंगे। अब यानी कि पॉइंट के पहले कितनी वैल्यू बची यहाँ पे तीन, तो टेन की पावर हमने लगा दिया तीन, ठीक है। प्लस किया, अब यहाँ पे टू, टू पे आए, टू के पहले कितने पॉइंट के पहले की वैल्यू कितनी है दो है, तो टू इंटू टेन की पावर टू कर दी, ठीक है। उसके बाद प्लस लगाया, सिक्स पे आए, सिक्स के पहले कितनी वैल्यू है यहाँ पे पॉइंट के पहले एक है, तो सिक्स इंटू टेन की पावर वन हो गया, ठीक है। फिर प्लस किया, फिर टू पे आए, इसके बाद कोई वैल्यू नहीं है पॉइंट के पहले तो जीरो होगा। उसके बाद पॉइंट लगाया प्लस, फिर सिक्स, फिर पॉइंट के बाद यहाँ पे माइनस में हो जाएंगे, इधर की वैल्यू जोड़ेंगे तो माइनस वन हो जाएगा। और देखिए लास्ट में सेवन का जब हमने लिया इसका, तो सिक्स की बेस हो जाएगी यहाँ पे टेन की पावर माइनस के टू। तो इस प्रकार से पूरी वैल्यू जो है वो डिफाइन होगी और उसके बाद आप इसको कैलकुलेशन कर लेंगे तो इसके वैल्यू आपके सामने निकल के आ जाएगी। तो उदाहरण के तौर पे यहाँ पे जो छः को है वो दस से गुणा किया जाता है और दो को दो को दस की पावर दो से आपस में गुणा करते हैं, उनकी घातों को जोड़ देते हैं, तो आपका जो है वो बाइनरी NUMBER SYSTEM जो है आपका डेसिमल NUMBER SYSTEM जो है वो आपका निकल आता है, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद है सेकंड जो है वो है बाइनरी NUMBER SYSTEM। इसके मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, ओ लेवल की जो क्लास थी उसमें आप देख सकते हो, उसमें और अच्छे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में उसका लिंक मैं डाल दूंगा। उसके बाद बाइनरी NUMBER SYSTEM है, तो डिजिटल कंप्यूटर आपका सारा डेटा जो है वो बाइनरी नंबर में ही प्रदर्शित करता है और बाइनरी सिस्टम का जो बेस होता है वो जीरो और वन होता है, जैसे कि मैंने बताया, और उसका बेस जो होता है दो होता है। तो उसके अंदर कोई वैल्यू लिखेंगे वन जीरो वन वन, इस प्रकार का बेस कितना होगा दो, ठीक है। केवल दो डिजिट होते हैं, जीरो वन पे काम करता है। उदाहरण के लिए जैसे कि वन वन ये आपकी वैल्यू दी गई है, तो इसमें जीरो वन का ही अंक है, बाकी तो आपका जो है वो बाइनरी संख्या है। और इसके बाद में लगा जो बिंदु है वो आपका बाइनरी पॉइंट कहलाता है। इसके पॉइंट की जो आगे जो वैल्यू है वो बाइनरी पॉइंट आपका कहलाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको और ज़्यादा इजी समझ में आएगा। उसके बाद ऑक्टल है, सबका एग्जाम्पल समझ लें। ऑक्टल NUMBER SYSTEM क्या, ऑक्टल NUMBER SYSTEM केवल आठ से आठ अंक होते हैं और ये किससे रिप्रेजेंट करता है, जीरो से सात तक की वैल्यू उसमें लिखी जाती है। देखिए यहाँ पे लिखा है जीरो से लेकर सात तक की होती है और इसका बेस जो होता है वो आठ होता है। तो इसके अंदर कोई वैल्यू हो सकती है इस प्रकार से और इसका बेस जो हम लगाएंगे वो यहाँ पे लगाएंगे आठ, ठीक है। आगे ऑक्टल है, ऑक्टल जो है ऑक्टल कह रहे हैं हेक्साडेसिमल है। हेक्साडेसिमल में जो आपके दस अंक होते हैं और छः लेटर होते हैं, यानी कि जीरो से नौ तक की तो वैल्यू होगी आपकी, ये देखिए जीरो से नौ तक, उसके बाद छः लेटर यानी कि अल्फाबेट होंगे जो कि ए B C D E और एफ होंगे और इनकी भी बाइनरी वैल्यू होती है, उसके अनुसार ही हम जल्दी से मान को निकाल लेते हैं। किस प्रकार से देखिए यहाँ पर दिया, जिसमें जो 10 है उसकी वैल्यू ए होगी, तो इसके बाद जो 9 तक तो आपकी वैल्यू होगी, जो 10 की वैल्यू होगी वो हम ए से रिप्रेजेंट करेंगे। ये 10 हो गया, ये 11 12 13 14 15, तो 15 तक की वैल्यू इसमें डिफाइन बेसिकली प्रदर्शित की जाती है। और लास्ट जो इसका बेस होता है वो 16 होता है, यानी कि वैल्यू इस प्रकार से हो सकती है। मान लीजिए फोर बी वन, इसकी वैल्यू को आपको निकालना है तो बेस 16 के रूप में इस प्रकार से इसको रिप्रेजेंट और लिखा जाता है। ठीक है, तो अब देखिए इसके कन्वर्जन किस प्रकार से होते हैं वो आपको बता देते हैं। कन्वर्जन इसके तमाम तरह के होते हैं, जैसे कि बाइनरी से डेसिमल में कर सकते हैं, डेसिमल से बाइनरी में पूछा जा सकता है, ऑक्टल से डेसिमल में, डेसिमल से ऑक्टल में, ऑक्टल से बाइनरी, बाइनरी से ऑक्टल, हेक्सा से बाइनरी, किसी से भी आपका कन्वर्जन पूछा जा, जा सकता है आपस में, बाइनरी से हेक्सा में, हेक्सा से डेसिमल में, डेसिमल से हेक्सा में और ऑक्टल से हेक्सा डेसिमल में। तो किसी किसी भी रूप में आपका क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। अलग अलग पैटर्न है, आपको सारे नियम पता होना चाहिए कि किसमें बेस टू लगेगी, किसमें बेस एट लगेगी, किसमें टेन लगेगी और किसमें सिक्सटीन लगेगी, तो वो अलग अलग आपको लगानी होती है। तो इसका एक चार्ट है डेसिमल से बाइनरी का, मैंने यहाँ पे डाल दिया है pdf में समझाने के तौर पे। तो ये डेसिमल है और ये बाइनरी है। तो डेसिमल कितना है, जीरो। देखिए इसको किस प्रकार से बनाते हैं, तो यहाँ संख्या मान लीजिए आपने एक दो तीन चार जो भी। अब बाइनरी किस प्रकार से स्टार्ट करेंगे, तो पहला होगा zero one zero one zero one zero one, इधर से लिखना। इसको चार्ट इस प्रकार से तैयार करते हैं, मैं आपको यहाँ बनाना सिखा देता हूँ, ऑलरेडी मैं बताया हूँ वीडियो में, तो मैं आपको सिखा देता हूँ एक बार। ये होगा डेसिमल, ये हो गया बाइनरी। ठीक है, यहाँ आपने अपनी संख्या लिख ली वन टू थ्री फोर, जितनी भी आप संख्या ले सकते हैं। इसको लिखने का तरीका है, पहले आपका जीरो होगा, फिर वन होगा, फिर जीरो होगा, फिर वन, फिर जीरो, फिर वन, फिर आगे से ख़त्म होगा तो फिर यहाँ पे जीरो डबल डबल हो जाएगा, zero zero one one zero zero one one, इसी प्रकार से। उसके बाद चार जीरो हो जाएंगे, जीरो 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 जीरो, फिर वन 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 वन, जैसे कि यहाँ पे देखिए हुआ zero one zero one zero one zero one, इसी बार कंटिन्यू चलता चला जाएगा। नेक्स्ट में आ जाएंगे तो जितनी संख्या होंगी सात आठ नौ जितनी भी ज़्यादा होंगी, उसके बाद zero zero one one zero zero one one zero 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 one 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 one, इस प्रकार से चार्ट हम तैयार करते हैं डेसिमल से बाइनरी का। समझ में आ गया, बहुत ही सिंपल है। उसके बाद दूसरा चार्ट हमारे पास है बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कन्वर्सन का चार्ट। ये सब हाथी से बनाए जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बना कर दिखाया। तो ये आपका डेसिमल वैल्यू है एक से जीरो से लेके पंद्रह तक दे दी, क्योंकि आपकी जो हेक्सा में से हेक्साडेसिमल की वैल्यू होती है वो पंद्रह तक होती है। देखिए देखिए यहाँ लिखें एक दो ए बी सी डी, तो मैंने पंद्रह तक का पूरा चार्ट इसमें आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझा देते हैं। जैसे कि जब हम एग्जाम्पल लेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। तो देखिए वैल्यू वही लिखने का तरीका है वन जीरो वन जीरो, इसी प्रकार से गया है, कंटिन्यू आपका चलेगा। ठीक है, फिर ज़ीरो वन ज़ीरो वन, फिर zero zero one one, zero zero one one, फिर zero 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 one one, इस प्रकार से कंटिन्यू वैल्यू चलेगी, ठीक है। तो ये चार्ट बनने, बनाने, आप बनाना सीख लें, अपनी कॉपी में इसको बना लें, डिजाइन कर लें। तरीका मैंने आपको बता दिया बनाने का। और हेक्साडेसिमल में आपकी पंद्रह तक की वैल्यू होती है तो जीरो से नौ, उसके बाद पाँच आपके अल्फ़ाबेट आ गए। इससे आप कोई भी डिजिट को है वो प्रिंट कर सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल समझते हैं। एग्जाम्पल को इस प्रकार से पहला जो हम करेंगे एग्जाम्पल आपको बताएंगे, बाइनरी से डेसिमल में अगर कन्वर्जन करना है तो किस प्रकार से करेंगे। बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिया है। तो यहाँ पे एक, एक बाइनरी वैल्यू दी गई है, देखिए one one zero one one zero, इसका बेस है टू, यानी कि आपकी बाइनरी, इसको आपको डेसिमल में निकालना है। डेसिमल की वैल्यू कितनी होती है, बेस दस होता है। तो देखिए तरीका, आपको स्टार्ट करना है यहाँ से, ठीक है, वन, इसके पहले की वैल्यू कितनी है, ये जो वैल्यू है एक दो तीन चार पाँच, तो वन इंटू टू की पावर फाइव लिखा, ठीक है, फिर प्लस लगाया, फिर यहाँ पे आया वन पे, कितनी वैल्यू बची यहाँ से, एक दो तीन चार, वन इंटू टू की पावर फोर, उसके बाद प्लस लगाया, फिर जीरो से आया यहाँ पे, तो इधर से आपका लिखा जाता है बेसिकली लेफ्ट से राइट हम लोग उसको लेते हैं, ठीक है। तो जीरो की पावर यहाँ पे कितने बचे, तीन, प्लस लगाया, वन पे आए, ये वाले वन पे आए, अब वन की पावर यहाँ पे कितनी बची, दो, वन की पावर टू कर दिया, फिर ये वाले वन पे आए, कितनी बची, वन, फिर जीरो पे आया, जीरो के बाद कितनी, तो टू की पावर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको इसको जब हल करेंगे तो कितना आएगा, वन इंटू और टू की पावर फाइव हो जाएगा थर्टी। ये किस प्रकार से करेंगे, two into two into two into five बार करेंगे तो आपका आएगा थर्टी टू। तो देखिए यहाँ पर आया थर्टी टू, पहले की वैल्यू, दूसरे का आ गया आपका सिक्सटीन, इसका वैल्यू आ जाएगा जीरो, क्योंकि प्लस में होगा तो जब इसको करेंगे टू की पावर एट होगा वैसे, लेकिन जब प्लस करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और ये इसकी वैल्यू हो जाएगी चार, इसकी वैल्यू हो जाएगी दो, और ये भी आपका जीरो हो जाएगा, तो इसको ऐड नहीं करेंगे। इसको जब टोटल करेंगे तो चौवन आएगा बेस टेन, तो ये आपका आंसर बन जाएगा। समझ में आ गया किस प्रकार से इसका आंसर बनाते हैं। तो इस प्रकार से जो है इसका पूरा कैलकुलेशन और इसका आंसर हम लोग निकालते हैं जब हम करते हैं बाइनरी से डेसिमल में कन्वर्जन। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया। बहुत ही सिंपल मैंने बताया बाइनरी से डेसिमल में निकालना, तो इसको आप बनाएं, प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट एग्जांपल है डेसिमल से बाइनरी में कन्वर्जन करना। अब डेसिमल से बाइनरी में बदलने के लिए हम दो लगातार भाग करते हैं, यानी कि दो से हम उसको डिवाइड करते हैं और जो रिमाइंडर बचता है उसको ऐड करके लिखते हैं। उसको हम कहते हैं एम एस बी तथा एल एस बी तरीका उसको कहते हैं, यानी कि उल्टा क्रम में लिखते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक हल करके आपको समझा दिया, इसको मैं आपको समझा देता हूँ। तो एग्जाम्पल के तौर पे ये देखिए हमारे पास है, ये डेसिमल नंबर है और इसका बेस टेन है। हमको आंसर लाना है किसमें, बेस टू में लाना है, ठीक है। <clears throat> तो किस प्रकार से इसको लाएंगे, तो देखिए इसका आंसर इस प्रकार से आएगा, अभी आपको निकालना सिखाते हैं। तो देखिए बेस था हमारा हंड्रेड, ठीक है, तो इस प्रकार से लिखा जाता है, यहाँ पर लिखा हमने दो और यहाँ हंड्रेड लिखा। अब दो से जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा फिफ्टी और रिमाइंडर कितना बचेगा जीरो। इस प्रकार से लिखा जाता है, एमएसबी प्रक्रिया है, यानी कि ऊपर से नीचे से ऊपर की ओर हम लोग जाते हैं। उसके बाद फिफ्टी आया, फिर यहाँ से दो डिवाइड किया ट्वेंटी फाइव आया, ठीक है। अब ये दो से किया तो दो एक कम दो और दो दूनी चार, चार में से पाँच में से चार के कितना बचा एक, तो यहाँ पर जो रिमाइंडर आएगा वो यहाँ लिख देंगे एक बचा, ठीक है। फिर ये दो से किया पूरा पूरा चला गया तो कितना आया जीरो, फिर दो से किया तीन में आ गया, ये भी हो गया पूरा पूरा कट गया जीरो, फिर दो एक कम दो एक बचा तो एक रिमाइंडर यहाँ डाल दिया, दो से जीरो का यहाँ भी एक बचा तो यहाँ पे एक लिख दिया, इस प्रकार से हो गया। फिर नीचे से ऊपर की तरफ काउंट करते हैं तो वन वन, देखिए one one zero zero one zero zero और बेस टू, तो इस प्रकार से इसका आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया, बहुत ही ईजी है, सिंपल तरीका है, मैंने आपको समझा दिया। ये आपका कौन सा कन्वर्जन है, ये आपका है डेसिमल से बाइनरी। तो डेसिमल से बाइनरी कन्वर्जन रिमाइंडर के रूप में करते हैं, यानी कि दो से उसको भाग करते हैं और जो जो शेष बचता है उसको रिमाइंडर को इधर साइड में लिखते जाते हैं। उसके बाद एमएसबी का फॉर्मूला लगाते हैं, यानी कि नीचे से ऊपर तक उसको काउंट करके कैलकुलेशन करके लिख देते हैं। तो देखिए यहाँ पे आंसर इस प्रकार से मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल है, आपको समझ में आ गया होगा। आगे है ऑक्टल टू डेसिमल। ऑक्टल अगर कोई वैल्यू दी गई है इस प्रकार की ऑक्टल वैल्यू, यानी कि उसका बेस एट होगा और किसमें निकालना है आपको डेसिमल, तो डेसिमल में बेस होता है टेन, ठीक है। तो इसको निकालना है अगर, तो देखिए 384 है तो यहाँ से स्टार्ट किया थ्री इंटू एट की पावर कितने टू हो गई। वही तरीका है, सेम प्लस कर देंगे और उसको करके कैलकुलेशन कर देंगे, बेस टेन लगा देंगे, आंसर हो गया। वही तरीका है जो आपको पहले वाले में बताया था। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट है डेसिमल टू ऑक्टल में। डेसिमल टू ऑक्टल में जब होगा तो वही प्रक्रिया लगाएंगे भाग वाली। तो देखिए 247 का बेस टेन है तो आठ से जब भाग किया तो आठ तरीक चौबीस, ठीक है, ये तो पूरा पूरा कट गया और उसके बाद आठ एक कम एक लगाया तो यहाँ पे वैल्यू जीरो हो जाएगी क्योंकि ये वैल्यू बड़ी हो रही है। तो रिमाइंडर कितना बचेगा, पूरा पूरा सात बचेगा, ठीक है। उसके बाद आठ से जब इसको किया तो आठ से चौबीस और रिमाइंडर कितना बचा, तीस से चौबीस की बात करेंगे तो छः रिमाइंडर बचेगा, ठीक है। और यहाँ पे तो पूरा पूरा तीन आ जाएगा, आठ एक कम एक, और यहाँ पे पूरा जीरो है तो यहाँ पे तीन रिमाइंडर आ जाएगा। तो ऑप्शन कितना बचेगा, three six seven base eight आपका आंसर आएगा एम एस बी की प्रक्रिया से, ठीक है। समझ में आ गया, बहुत ही सिंपल है मैथ, अगर आपको आती होगी तो आप बिल्कुल इसको समझ लेंगे और आसानी से कर लेंगे। तो आगे चलते हैं, ऑक्टल टू बाइनरी कन्वर्जन, बहुत ही ईजी है। इसमें तीन बिट बाइनरी संख्या आपकी होती है। तो ऑक्टल टू बाइनरी का कन्वर्जन किस प्रकार से है, फोर थ्री फोर टू थ्री की बेस एट दी है और इसको बेस टू में आपको लाना है, यानी कि किसमें लाना है, बाइनरी में। तो ऑक्टल वैल्यू है आपकी फोर टू थ्री, तो ये आप किससे निकाल लेंगे, चार्ट से। तो यहाँ पर जो मैंने चार्ट आपको बताया था तो अगर वो आपको बनाना आ जाएगा तो आप बहुत आसानी से इसका आंसर निकालेंगे। तो इसका जो किसे कैसे आंसर निकालेंगे, अब फोर आपको देखना है, फोर का जो हमने देखी चार्ट हम आपको दिखाते हैं अभी, तो फोर का हमारा क्या है वन जीरो जीरो, ठीक है, हो गया सिंपल सा तरीका, वन जीरो जीरो। टू का कितना है, टू का है आपका ज़ीरो वन ज़ीरो। उसके बाद है देखिए ज़ीरो वन ज़ीरो, थ्री का है ज़ीरो वन वन, तो आंसर क्या होगा सौ वो zero one zero zero one one, base two लगा दिए। तो इस प्रकार से लगाते हैं, इसका आंसर निकालते हैं। ऑक्टल से बाइनरी का बहुत ही ईजी है, अगर आपको बाइनरी का चार्ट बनाना आता है तो वहाँ से वैल्यू उठा के आप यहाँ पे भर दें, सिंपल सा। तो इसको हल करने से पहले एक बार आप चार्ट बना लिया करें पेपर में, उसको बाद में मिटा दिया करें रबड़ से, पेंसिल से, तो आपको जो इसके इक्वेशंस होंगी वहाँ पे सॉल्व करने में आसानी होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। अब यहाँ पे बाइनरी टू ऑक्टल में है, तो ये बाइनरी डी है, बेस टू है, आपको बेस एट में निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, वही सेम तरीका। देखिए अब एल एस बी में तीन से तीन बिट का समूह बनेगा, यानी कि आपका पहला जो है देखिए इस प्रकार से ज़ीरो वन वन, ठीक है, उसके बाद ज़ीरो वन वन, फिर वन ज़ीरो वन, तो वैल्यू किस प्रकार से आई, one one zero one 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 और ज़ीरो टू। तो ये आपका हो गया थ्री, ये हो गया थ्री और ये हो गया आपका फाइव। ये वैल्यू कहाँ से मिलेगी, जब आप चार्ट बनाएंगे वहाँ से आपको इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो बहुत ही सिंपल है इसको बनाना। Zero one one, one zero zero और वन ज़ीरो वन, ठीक है, समझ में आ गया। इस प्रकार से इसकी वैल्यू निकालते हैं। तो ये आपका तीसरा नंबर होगा, ये भी आपका देखिए तीसरा नंबर पे आएगा ज़ीरो वन वन और ये फाइव, तो तीन सौ पचपन, तीन सौ पैंतीस के बेस एट आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। हेक्सा डेसिमल टू बाइनरी, अब इसमें आते हैं तो इसमें हेक्सा का फॉर्मूला लगेगा। देखिए बहुत ही ईजी है ये भी। तो इसमें एक वैल्यू दी गई है फाइव ए ई टू के बेस सिक्सटीन दी गई है, इसको डेसिमल में निकालना नहीं, बेस टू में निकालना है। तो पांचवें नंबर का अगर चार्ट देखेंगे तो उसकी वैल्यू होती है ज़ीरो वन ज़ीरो वन, अभी आपको दिखा देंगे। ए का देखेंगे तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ई की वैल्यू कितनी होती है वन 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 ज़ीरो। अब उठा के आपको सिर्फ वही लिख देना है। देखिए यहाँ पे लिख दिया, बेस टू लगा दिया, आंसर आपका हो गया। ये आपको कैसे आएगा, जब आप चार्ट देखेंगे। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, चार्ट पर ले जाते हैं। देखिए पांचवें नंबर का था तो पांचवें नंबर की वैल्यू कितनी थी, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है। उसके बाद था, क्या था हमारे पास, थर्टी वन नंबर पेज पे चलते हैं। उसके बाद था ए, तो ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे देखें, ए हमारा ये है, ए की वन ज़ीरो वन ज़ीरो, देखिए यहाँ पे, ठीक है, यानी कि बेस टेन ए है, तो यहाँ पे वन ज़ीरो वन ज़ीरो। उसके बाद है बी, तो बी की वैल्यू यहाँ कितनी है, बी की वैल्यू यहाँ कितनी है वन ज़ीरो वन वन, ठीक है। तो इसी प्रकार से बेस पूरा कंटिन्यू हम करते चले जाएंगे और आपका जो आंसर है वो किस प्रकार से बन के आएगा, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, देखिए one zero one zero, one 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 zero और zero zero one one base two. तो ये है पूरा कन्वर्जन का तरीका जो मैंने चार थे आपके ऑक्टल, बाइनरी, डेसा, हेक्सा सब आपको समझा दिया। तो इतना ही था आपके इस चैप्टर में। आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, इससे ज़्यादा सिंपल आपको कोई नहीं समझा पाएगा। तो ये था आपका topic data representation number system. अब हम बात करेंगे fixed and data floating number system के बारे में। बहुत ही ईजी है और अच्छा टॉपिक है, तो चलिए आगे चलते हैं और इसको।